कि तो फिर हेलो गाईज आप सब्सक्राइब तो फिर फटा फुट शूरू करते तो फिर में इसके जो डंडी है वो इसे कुछ इस तरी से मोड के लेता हूं यह इसका बेस होगा और इसके आगे के जो यह पार्टिकल है यह जो छोटे शोटे शोल से ज़ाड़ू थे वह हमें इसके लेरने हैं और हमें उसे कुछ इसळस से निकाल आपकर हात में पकड़ना है गया है अब हम करें कर एक तक लगाना है कट लगाने के लिए मैं एक होगा यह दो सिर्फ स्मूद्श मुद्श सथे उससे लेना है यहां पर एक धागा बढ़न देता हूं में कैं है और यह कुछ इसनल में घागा जो है वो रब कर देताओं एक और इसे पृट कर दिया और अब हमें इस का ब grs auf गाइलieux है इसे के से में पड़न की और देखे तो फिर मैं इसे फटाफट से टेप की मदश से चिपकाता हूँ आप भी इसे टेप से चिपका और आप इसे सिर्फ पाच मेर में बना सकते हो यह मैंने टेप ले ली और इसे चिपका देता हूँ तो फिर इसके उपर मैंने टेप चिपका दी है अब मैं और एक बार इसके उपर जहां पर टेप चिपकाई है वहाँ पर एक धागा बान देता हूँ और और एक बार उसके उपर टेप चिपकाऊंगा जिससे कि इसके जो स्ट्रेंथ है वह बढ़ जाएगी यह ज्यादा और कुछ इसते इसके उपर में और बर टेप लगा देता हूं जिससे ये मस्बुत हो जाए और ये कुछ इस सरे से तैयर हो चुका है इसका थोड़ा सा आगे का जो पार्ट है वह जादा फूल गया है इसलिए मैं थोड़ा सा ही करता हूं अब आपने तरह आड़ेस्स कर देना और अब हम इसका रियल टेस्ट लेते में ने प्रिंटिंग से कार्टून का प्रिंट काट लिया है निकाल लिया है और यह जो कलर है वो मैंने घर पर बनाया है वो भी काफी सिंपल से तरीए से है उसकी लिए को मैं डिस्कृष कर दिजे चैना पो नहीं तो जल्दी सल्दी सब्सक्राइब कर दिजे हम मिलेंगे से नेक्स शुड़े में किसे नेट और सब तब तक जय हीन जय भारत